हाई दोस्तों मेरा नाम है जमीर आप सभी का हमारे इस चैनल आयोएस गुरूजी में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम आयोएस 11 का जल्ब्रेक करेंगे तो दोस्तों आपका फोन अगर आयोएस 11 लेकर 11.1.2 तक अगर है तो आप अपने फोन को जल्ब्रेक कर सकते हैं अगर उससे ज्यादा लेटस्ट वर्जिन में अगर आप हैं तो आप नहीं कर सकते फिलाल के लिए 11.1.2 तक जल्ब्रेक आया है रिलीज हुआ है आज तो इसी के बारे में बात करते हैं तो पहली बात आगर आपको मालूम नहीं है कि जल्ब्रेक क्या है क्यों करते हैं तो इसके भी उपर मैंने वीडियो बनाया है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो और रही दूसरी ब पर चेक कर लीजिए तो चलिए दोस्तों जेलब्रेक बहुत ही आसान है जैसे मैंने लास्ट टाइम वीडियो दाला था कुछ मैंने पहले युएस टेन का तो सेम उसी तरह का प्रोसेस है इसमें भी कुछ चेंज नहीं है इस आपक यह सौफ्ट यह जो एलेक्ट्रा सौफ्ट पर है वह एक चेंज है बस तो चलिए करने के लिए पहले आपको अपना PC में ब्राउजर ओपन करना है और मैं लिंक दे दूंगा आपको वह लिंक से आप यहां डायरक्ट आ सकते हैं इस वेबसाइट पर तो जैसे आप लिंक क्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन में तो आप यहां वेबसाइट मर आ जाएंगे तो आप यहां देख सकते हैं डाउनलोड तो आपको यहां इस डाउनलोड पर क्लिक करना है जैसे आप इस पर सिंपल ऐसा क्लिक करेंगे तो बस यह सीधे डाउनलोड हो जाएगा तो यह हो गई पहली स्टेप अब दूसरा जो काम करना ह में सीडिया इंपक्टर डाउनलोड करना है तो आप यहां देख सकते हैं मैक और विंडोस ओएस दिख रहा है अगर आपका विंडोस है तो आपको यहां विंडोस पर तो चलिए डाउनलोड हो रहा है इसको हम कैंसल कर ले ते यह ऑल्रेड़ी दो जो सौफ्ट्वेर है मैंने डाउनलोड कर रखें तो अभी आप यहां देख सकते हैं यह दो अल्रेडी मेरे लैप्टॉप में डाउनलूड है तो चलिए आप करना क्या है, मैं आपको बताता हूँ तो आप यहां देख सकते हैं, IMPACTOR इसको पहले 오र्ण करना है, इसको 오र्ण करने के लिए Zip फैल है, आपको यहां right-click करना है और यहां extract-all पर ख्लिक करना है और यहां extract पर open करना है इसको open करने के लिए zip file है आपको यहां right click करना है और यहां extract all पर click करना है और यहां extract पर click करना है जैसे आप click करेंगे तो यह सीधे आपके laptop में open हो जाएगा open होने के बाद आप यहां देख सकते इंपकर अप्लिकेशन इसको open करना है और यहां run पर click करना है जैसे run पर click करेंगे देख सकते हैं यह open हो चुका है छोटी वाला यह देख सकते हैं देख सकते हैं यह वाला तो अब आपको करना क्या है पहले आप अपना iPhone अपने laptop से connect कर लीजिये जैसे आप connect करेंगे तो आपक इसको पकड़ना है और सीधे यहां इसमें छोड़ देना है फाइल को पकड़ के जैसे आप छोड़ते हैं फिर आपको यहां अपना इमेल डालना है जो आपके आईफोन में लॉग इन है वो इमेल और यहां आपको पासवर्ट करक्ट एंटर करना है करने के बाद आपको यहा और आपके पर क्लिक करना है तो दहुत आप लुख पर क्लिक लेगा अब न से जालू हो चुका आप्ध तो देख सकते हैं आपका फ़ों जंद रख हो रहा है देखिए जैसे एक हैं यहाँ सेटिंग में जाना है और प्रॉफार अंग मैंनेजमेंट में जाना है और जैसे जाएंगे आप तो यहां आप देख सकते हैं ट्रस्ट करना है आपको यह आपको ओपन करना है आप ओपन करने के बाद आप यहां देख सकते हैं जल ब्रेक जहां लिखा हुआ है बस आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है और कुछ देर के लिए रुख जाना है तो दे तो देख सकते हैं भी आप सीडिया यहां पर आ चुका है तो हमारा फोन पुरी तरह जलब्रेक हो चुका है कमप्लीट तो अभी आप यहां नीचे भी आप देख सकते हैं यह iOS 11 का जलब्रेक है देखिए तो अगर आपको इसी तरह के और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप कुछ डाउट हो तो मेरा फेस्बुक लिंक दोंगा आप वहां मुझे डायरक्ट मेसेज कर सकते हैं कुछ अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आपको स्क्रीन चाट सब्सक्राइब कीजिए अगले वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यावाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियों